हेलो जी, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। तो जी दिन है आ, मंगलवार की सुबह का जो है ये टाइम है और वरुण जो है वो स्कूल जा चुका है, हिमांक अभी सो ही रहा है। तो आ, उसका लंच वगैरह पैक कर दिया था, तो सारे काम मतलब किचन के लगभग काम ख़त्म हो गए थे। बस मेरा लंच आ, कुछ ब्रेकफास्ट वगैरह मैं अपना बनाऊंगी और हिमांक के लिए बनाऊंगी। हिमांक के पापा का फास्ट है तो उनके लिए कुछ भी नहीं बनाना है। तो सबसे पहले मैं लग गई हूँ अपने काम निपटाने के लिए। कुछ कपड़े अभी वरुण को छोड़ने गए ना, तभी प्रेस वाले को कल देकर आए थे, तो आज सुबह सुबह जो है वो मिल गए थे, तो वो भी ले आए हैं। साथ साथ में ये एक बेडशीट कल धुली थी, उसकी भी तय बना के रख दी है। और ये कपड़े अभी साथ के साथ में जो है अलमारी में लगा कर रख दूँगी ताकि मेरा काम जो है निपटता हुआ नज़र आए। और आप भी सोच रहे होंगे पिछले तीन चार दिन से vlogs में बहुत सारे कपड़े धुले जा रहे हैं, बहुत सारे कपड़ों की प्रेस हो रही है, लगाए जा रहे हैं अलमारियों में। तो बस पता नहीं क्यों कैसा क्या कुछ इतना काम जो है वो फैल गया है, क्योंकि तीन चार दिन गांव में भी लग गए, तीन दिन लगे, फिर हम अगले दिन वापस आए, उससे अगले दिन हमें फिर वापस जाना पड़ा। तो काफ़ी सारा टाइम जो है आ, उस दौरान काफ़ी सारे कपड़े जो है वो इकट्ठा हो गए बच्चों के, हमारे दोनों के, और उससे पहले भी दो तीन दिन के कपड़े रखे थे। तो आ, बस इसी वजह से अभी साथ के साथ अलमारी में मैं कपड़े लगा दूंगी। और मैं क्या करती हूँ, जो डेली बेस पे कपड़े पहनती हूँ वो लगाती हूँ नीचे लाइनों में, और जो मुझे मेरे जो बाहर आने जाने के कपड़े होते हैं, थोड़े हैवी सूट होते हैं, वो ऊपर हैंगर में लगा के रख देती हूँ। अगर मेरे पास एक्स्ट्रा पॉलीथीन्स वगैरह होती हैं, पैकिंग वाली जो थैलियाँ होती हैं ना वो होती हैं, तो मैं उनमें लगा के रख देती हूँ, तो उनमें और भी ज़्यादा अच्छे से सेफली जो है वो ये कपड़े रहते हैं। तो अभी तो मैंने पैकिंग में लगा के नहीं रखे हैं क्योंकि मुझे आप लोगों के साथ वीडियो जो है वो शेयर करना है, इसलिए मैंने लगा कर जो है वो नहीं रखे थे। तो अभी जो है सिर्फ हैंगर में लगाकर ऊपर टांग के मैं अच्छे से जो है वो लगा दूंगी, ऊपर टांग दूंगी, और उसके बाद जो है अपने बाकी के काम जो है वो निपटाने वाली हूँ। हिमांग जो है अभी तक सो ही रहा था। कुछ सूट हैं जो अभी जो मैंने सिलवाए हैं, आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट आए थे, दी वीडियो शेयर कर दो कौन कौन से कैसे डिज़ाइन के सूट सिलवाए हैं। तो अभी बहुत जल्द मैं वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी। कोशिश करूंगी कि कल मैं वीडियो शूट करूं तो मैं कल जो है आपके साथ वीडियो जो है वो शेयर कर दूं, नहीं तो परसों तो पक्का ही पक्का है। और ये वाले सूट की भी बहुत सारी रिक्वेस्ट आई थी, तो ये इसमें इसमें जो है इसमें जो घाघरा जो है वो सिला सिलाया मिला था और कुर्ता मैंने जो है वो सिलवाया था। थोड़ा सी लेंथ इसकी ज़्यादा थी, मैंने लेंथ थोड़ी छोटी करवाई थी, रबड़ वगैरह टाइट करवाया था, और ये वैसे सिला सिलाया ही था। तो बस लगभग सारे कपड़े जो है वो मेरे लग गए हैं। कल हस्बैंड की अलमारी सेट कर दी थी, आज मेरी जो है वो हो गई है सेट। और अब बारी आती है बाहर की बालकनी वगैरह क्लीन करने की, और इसमें ना मैंने टाइल क्लीनर जो है वो मिलाया है। टाइल क्लीनर मिलाने के बाद मैं यहाँ पर ये चेक कर रही थी कि ये चीज़ें जो है वो ठीक है, मतलब अच्छे से ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो टाइल क्लीनर मैंने कल भी जो है वो थोड़ा सा मिलाकर डाला था, लेकिन कल मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था।
तो इसलिए जो मैं अच्छे से क्लीन नहीं कर पाई थी, आज थोड़ा सा और डाल दिया है और अच्छा से जो है इसको मैं क्लीन कर दूँगी। बस अभी जो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालूँगी और उसके बाद फिर जो है मैं नहाने के लिए चली जाऊँगी, अच्छे से इसको जो है वो वॉश करने वाली हूँ। और फिर आ, मतलब क्या है कि अच्छे से एक बार सारे से पानी फैल जाएगा तो थोड़ा बहुत जो है आ, ये वाइट वाइट कुछ जमा हुआ है ना वो अच्छे से जो है वो उतर जाएगा। मैंने नया ख़रीदा, ये गली में ना कोई बेचने वाला आया हुआ था, तो टाइल क्लीनर, अच्छा कोलिन और लाइजोल, ये तीनों चीज़ों की तो छोटी छोटी बाल्टियाँ जो वो मैंने ख़रीदी है। तो वो अब मैं यूज़ करके देख रही हूँ कैसा है, बाद में आप लोगों के साथ मैं जो है वो शेयर करूँगी। अभी क्या है कि अभी तो बस मैं अभी नहा चुकी, रेडी हो चुकी हूँ, मंगलवार है तो मुझे जाना है मंदिर। ये वाला सूट जो है वो अभी मैंने पहना है, पूरा लुक मैं आपके साथ जो है वो शेयर करने वाली हूँ। अच्छा कमेंट आ रहे हैं, वैसे देखो वीडियो में मैं बता चुकी हूँ, लेकिन फिर भी जो है वो कमेंट आ रहे हैं, दीदी आप अपने ससुराल की वीडियो क्यों नहीं शेयर कर रहे हो, वीडियो शेयर कर दो। तो जी मैं वीडियो में ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि जैसे हम ससुराल पहुँचे जाते ही जो है हमारा एक फ़ोन जो है ख़राब हो गया था मेरे हस्बैंड का, और मैं अपना एक फ़ोन यहीं छोड़ कर गई थी, तो मजबूरन मुझे अपना फ़ोन हस्बैंड को देना पड़ा। आ, हमारे पास जो है आ, और कोई भी जो है वो ऑप्शन नहीं था, इसलिए मैं कोई भी वीडियो जो है वो शूट नहीं कर पाई थी इसलिए। लेकिन मैंने कल जो एक वीडियो में थोड़ा थोड़ा बहुत अपने मंदिर का गांव का लुक जो है वो शेयर करा है थोड़ा बहुत, और मैं हो गई हूँ रेडी मंदिर जाने के लिए। और ये वाला सूट जो है वो मैंने वेयर किया है, बहुत अच्छा है, गर्मी का सूट है। पिछले साल जो है ये वाला सूट मैंने जो है वो सिलवाया था। तो मंदिर से आने के बाद सारा दिन मैंने ज़्यादातर जो है वो कुछ शूट नहीं किया, थोड़ा बहुत शूट किया था जो मैं ऑलरेडी दूसरे चैनल पर जो है मेरे वाले चैनल पर शेयर कर चुकी हूँ। यहाँ पर जो है अभी साथ साथ में वरुण जो है वो स्कूल से आना, तो कल इसके कपड़े जो है यू के यू रखे रह गए थे, मैं लगा नहीं पाई थी। तो अभी तीन दिन की छुट्टियाँ, चार तीन दिन के बाद एग्ज़ाम है फिर से, तो इसलिए जो है मैं इनके एक आज ही पहना था ये वाली ड्रेस। तो ये वाली ड्रेस जो है नेक्स्ट एग्ज़ाम लास्ट एग्ज़ाम है इसका, तो उसमें एक बार फिर से पहनकर चला जाएगा। और तीन चार घंटे ही ये ड्रेस पहनी थी, तो मैंने सोचा इसको लगा देती हूँ, क्या दूसरी ड्रेस प्रेस करूँगी और फिर उसको वो करूँगी, तो इसलिए। और ये वाली बेडशीट भी जो है वो मुझे चेंज करनी है, तो ये बस एक दो सामान रखा हुआ था यहाँ पर, सारा सामान को मैं अच्छे से संगवा दूँगी। और फिर आज दोनों बच्चों की छुट्टियाँ थी, तो मैंने सोचा आज सबसे पहले ना मैं झाड़ू पोछा वगैरह कर लेती हूँ और बाकी के काम जो है वो मैं बाद में करूँगी, पहले झाड़ू पोछा कर लेती हूँ मैं अच्छे से। तो यहाँ पर जो है मैं सबसे पहले एक बेडशीट चेंज करूँगी, बेडशीट चेंज करके साथ साथ में इसको धुलने के लिए रख दूँगी, क्योंकि घर का काम ख़त्म होगा ना तब तक ये अच्छे से जो है वो धुल जाएगी। और एक डेढ़ घंटे में फिर इसकी जो है वो तय बना के मैं वापस अलमारी में जो है वो लगा दूँगी। और यहाँ पर जो है बस मैंने लगा दिया है स्लॉट, धुलती रहेगी, मैं अपने बाकी के काम जो है वो करती रहूँगी। इतनी देर में जो है हिमांक भी जो है सोकर उठ गया था। और जिस दिन ये उम्मीद करते हैं ना हम लोग कि हाँ आज तो बच्चे जो है थोड़ा सा लेट सोकर उठे, उस दिन जो है बच्चे सबसे पहले सोकर उठते हैं। जिस दिन छुट्टी होती है उस दिन जो है वो जल्दी सोकर उठते हैं, जिस दिन स्कूल जाना होता है उन्हें ज़बरदस्ती उठाना पड़ता है कि नहीं उठ जाओ उठ जाओ, और वो उठ के खुश नहीं होते हैं।
और इसमें जो है अभी जो लगा देती हूँ मैं, ये बेडशीट अच्छे से बिछा देती हूँ। और क्या है कि एक चीज़ मैं और देख रही हूँ, मैं जो है बेडशीट देख रही हूँ किंग साइज़ में, जिसमें इसके जो हैं पिल्लो कवर प्लेन हो। अगर किसी के पास अमेज़ोन या फ़्लिपकार्ट से या किसी और वेबसाइट से अच्छी सी बेडशीट का लिंक हो तो वो मुझे ज़रूर शेयर करना, इंस्टाग्राम पर शेयर कर देना या कमेंट बॉक्स में, तो वो प्लीज़ मुझे ज़रूर शेयर करना, क्योंकि क्या है ना कि मैं वो देख रही हूँ बिल्कुल अच्छी सी कलरफुल बेडशीट हो, मतलब अच्छा लगे देख के, मन खुश हो जाए गर्मियों में, ऐसी बेडशीट देख रही हूँ। लेकिन पिल्लो कवर उनके ना प्लेन होने चाहिए और उस पर जो है बेडशीट पे काम ना छोटे छोटे फ्लावर का काम होता है ना, वो वाली बेडशीट जो है आजकल मैं देख रही हूँ। तो यहाँ पर जो है अभी सिर्फ हिमांक उठा था, वरुण जो है अभी तक सो ही रहा था। और ये जो है यहाँ पर जो है एक ये पतले पतले कंबल है, मुझे ये कंबल भी चेंज करने हैं, एसी वाले ब्लैंकेट जो है वो लेकर आने हैं, क्योंकि अभी तो मेरे पास है ना वो पतले वाली गर्मियों की है चद्दर वगैरह, लेकिन अभी उन चद्दरों में पंखा चलाते ना तो ठंड लगती है और ये वाले कंबल ओढ़ते हैं तो गर्मी लगती है, तो ये वाला प्रोसेस जो है वो हो गया है। तभी झाड़ू निकाल लेती हूँ, वरुण को झाड़ू वगैरह लगाने के बाद उठाऊंगी या ये अपने आप ही। वैसे तो मैंने इसको बोला बेटा उठ जा उठ जा, लेकिन इसकी इच्छा होगी ना तब उठेगा, क्योंकि आज इसको स्कूल नहीं जाना, ना इसका एग्ज़ाम है। और पता है इन हमारा रूटीन भी थोड़ा सा ना गड़बड़ा गया है, गर्मी तो इतनी हद से ज़्यादा बढ़ गई है भाई, हद से ज़्यादा चक्कर आने लग गए, इतनी ज़बरदस्त गर्मी है। और आज से ही शुरुआत नहीं हुई है गर्मी की, गर्मी जो है पिछले महीने से ही जो है वो बहुत मतलब फरवरी से ही मतलब इतनी ज़बरदस्त दोपहर को गर्मी पड़ती है, और मार्च में तो बहुत ज़्यादा बुरा हाल जो है वो हो गया। कभी किसी को सुनने में आ रहा बुखार हो गया, किसी को दस्त लग गया, किसी को जुकाम हो गया, मतलब ये ये मौसम का साइड इफ़ेक्ट जो है वो देखने को जो है वो मिल रहा है। तो यहाँ पर झाड़ू वगैरह लगा लेते हैं। बेडशीट इस वाली ये वाली रूम की बेडशीट जो है मैंने अभी दो दिन पहले ही चेंज करी थी, तो अभी एक दो दिन और जो है वो चल जाएगी और उसके बाद जो है फिर इसको भी चेंज कर दूँगी। अच्छा, बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं दी आप इसको जो है वो चेंज कर लो, जो ये आपके सोफ़ा कवर है इसको भी चेंज कर लो। तो अभी नहीं चेंज करूँगी, बहुत थोड़ा सा टाइम लगा के चेंज करूँगी, क्योंकि बजट भी देखना होता है, सारी चीज़ें एक साथ जो है वो चेंज नहीं की जा सकती। अभी पीछे मैंने जो है एक डबल बेड भी बनवाया है, फिर ये सिंगल साथ में ये सिंगल भी बना था। आ, मैंने ये आप लोगों के कहने पर मैंने अपना जो है गैस चूल्हा भी है वो चेंज किया है। आप लोगों के कहने पर मैंने वॉशिंग मशीन भी जो है वो चेंज करी है। आप लोगों के कहने पर मैंने गीज़र भी लगवाया है, किचन में भी गीज़र लगवाया है मैंने। तो अभी खर्चा बहुत ज़्यादा हो गया है, तो मैं थोड़ा सा ना रुक के चेंज करूँगी जो कुछ भी अभी करना है। बस फ़िलहाल के लिए ये है कि बेडशीट लेनी है मुझे, अफोर्डेबल रेट में हो और छोटे छोटे जो है फ्लावर का काम होता है ना, और जिनके पिल्लो कवर एकदम प्लेन होते हैं और जो बेडशीट के ऊपर जो है वो काम होता है, कुछ इस तरह का जो है बेडशीट मुझे जो है वो चाहिए। मैं काफ़ी टाइम से सर्च भी कर रही हूँ, लेकिन मुझे कोई ख़ास बेडशीट जो है कॉटन में नहीं मिल रही है। विदाउट कॉटन, ग्लेस कॉटन या वैसा कुछ, मतलब कॉटन में तो दूसरे तरह का कॉटन जो है उसमें मिल रही है, लेकिन मुझे जो है कॉटन में चाहिए थी बेडशीट।
तो बस अभी जो है बाहर का झाड़ू वगैरह लगा के, और यहाँ पर जो है थोड़ा सा मैंने कल जो है क्या हुआ था, मैं अच्छे से क्लीन नहीं कर पाई थी, तो यहाँ पर जो है आज मैं थोड़ा सा अच्छे से जो है उसको क्लीन कर देती हूँ, क्योंकि कल अचानक मुझे मंदिर जाना पड़ गया था, तो कल वाला पानी जो है वो बचा हुआ था, तो मैंने इसी को जो है वापस डाल दिया है। और ये पानी डाल के एक बार इसको अच्छे से इसको ना फैला दूँगी। ये वही है टाइल क्लीनर वाला पानी है, तो इसको अच्छे से थोड़ा सा फैला दूँगी। साथ साथ में जो है फिर मैं आ, वैसा पानी डाल दूँगी, प्लेन वाला जो पानी होता है ना वो पानी डाल दूँगी, ताकि टाइल क्लीनर पे जो ये डाला है, तो क्लीनर जो डाला है आ, ये अच्छे से जो है वो साफ़ हो जाए। तो बस अभी जो है इस पर डाल दूँगी साफ़ सुथरा पानी बिल्कुल। और ये जो मेरा यहाँ पे ग्रिल है इसको भी, इस पर भी पानी डाल दूँगी, थोड़ा अच्छे से साफ़ हो जाएगा, क्योंकि इस पर भी धूल मिट्टी जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो लग जाती है। एक तो गर्मी इतनी हो गई है बहुत ज़्यादा, ऊपर से गर्मी में ना सुबह सुबह धूप निकलने से पहले ही बाहर का काम हो जाए ना वही अच्छा होता है। अपना वही रूटीन जो है, बेशक चाहे बच्चों की छुट्टियाँ या कुछ हो रहा है, अपना सुबह अभी तो मैं छः बजे उठकर लग जाती हूँ, लेकिन वही जब स्कूल प्रॉपर शुरू हो जाएंगे एक अप्रैल से, अपना वही पाँच बजे उठकर अपने काम पर जो है वो मैं लग जाऊंगी। मतलब सुबह छः बजे उठकर भी मेरा काम जो है वो टाइम से दस साढ़े नौ दस बजे तक जो है अच्छे से जो है वो हो जाता है, बहुत अच्छे से। लेकिन बच्चों के साथ बच्चे उठने के बाद अगर छुट्टी होती है ना, थोड़ा बहुत आधा पौना घंटा और लेट हो जाता है, क्योंकि क्या होता है ना कि बच्चे फिर लेके उनको बैठो, उनके साथ मस्ती करो, चाय पानी दूध वगैरह बहुत सारी चीज़ें हो जाती है, वो सारा जो है वो काम हमें करना पड़ता है। ये एक ब्रश भी ली थी मैंने साथ में, तो इसी ब्रश से जो है इसको मैं टाइल्स वगैरह को थोड़े बहुत एरिया जो मुझे लग रहा है यहाँ से लगाने की ब्रश की ज़रूरत है। ये सामने आपको तीन बॉटल्स दिखाई दे रहे होंगे, तो इन्हीं ये वाली बॉटल्स जो है मैंने अभी करीबन पाँच छः दिन पहले ही ली थी, लेकिन यूज़ नहीं कर पा रही थी इनको। मैं थोड़ा थोड़ा दूसरी बॉटल्स में जो है वो भर के रखूँगी और बाकी का जो है नीचे स्टोर रूम में रखवा दूँगी। नहीं तो क्या है कि फिर हिमांग जो है वो गिरा देगा, खा खामखा ऐसा ना हो कि बच्चे की स्किन के साथ कुछ दिक्कत ना हो जाए, क्योंकि टाइल क्लीनर जो है वो एक बहुत ही हार्ड चीज़ होती है, इसीलिए। बस हो गया, पोछा लगा के व्लॉग का एंड करूँगी मैं यहीं पे। आ, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, टिल देन बाय बाय। जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching my vlog, thank you.